Hello everyone, lucent's GK में इंडियन polity एंड कॉन्स्टिट्यूशन में अभी हम पढ़ेंगे fundamental duties. Fundamental duties total 11 है नंबर में और ये आर्टिकल 51 में ए में आती है और ये पार्ट 4 में दी गई है कॉन्स्टिट्यूशन के। सबसे पहले हम जानते हैं कि fundamental duties को क्यों ऐड किया गया। इंदिरा गांधी और कई अन्य कांग्रेस के सदस्यों को लगा कि मूल कर्तव्य कॉन्स्टिट्यूशन में होने चाहिए और जब संविधान बना था तब ये बात रह गई थी, इसीलिए एक कमेटी गठित की गई सरदार स्वर्ण सिंह के नेतृत्व में। तो सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी ने अपने रिकमेंडेशन दिए और उन्हीं के बेसिस पर fundamental duties को जोड़ा गया। कमेटी ने रिकमेंड की थी 8 fundamental duties और टोटल 10 fundamental duties को ऐड किया गया अमेंडमेंट से, और अब एक और फंडामेंटल ड्यूटी ऐड हो चुकी है, तो अब टोटल 11 fundamental duties हो चुकी है। 10 फंडामेंटल ड्यूटी को तो 1976 में जोड़ा गया था फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट से। फिर जो 11, अ, फंडामेंटल ड्यूटी है उसको जोड़ा गया 2002 में एटी सिक्स्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से। इस आर्टिकल में citizens की क्या-क्या ड्यूटीज हैं वो बताई गई है। सबसे पहला है to abide by the constitution and respect its ideals and institutions, the national flag and the national anthem. तो संविधान को मानना है नागरिकों को, ये सभी नागरिकों को कहा जा रहा है कि भारत देश के नागरिकों को संविधान को मानना है, उसके आदर्शों की पालना करनी है, जो नेशनल फ्लैग है, नेशनल एंथम है, उन सभी का सम्मान करना है। नेक्स्ट है to cherish and follow the noble ideals which inspired our national struggle for freedom, यानी जो हमारे राष्ट्र आंदोलन के जो आइडियल्स हैं उनको आप याद कीजिए और उनको फॉलो कीजिए जो आदर्श उस समय स्थापित की, किए गए थे। Next, to uphold and protect the sovereignty, unity and integrity of India, देश की अखंडता और एकता को आपको बनाए रखना है। फिर है to defend the country and render national service when called upon to do so. अगर देश में कोई आपदा या विपदा आ जाती है, देश में उससे लाखों लोग अफेक्टेड हैं, तो सरकार आपसे रिक्वेस्ट कर सकती है वॉलेंटियर करने के लिए, देश की सेवा के लिए आप आए। जब नेशनल डिजास्टर फोर्स पूरी ना पड़े, ऐसे में आपसे बोला जा सकता है कि आप यहाँ पे आइए, तो ऐसे में आपकी ड्यूटी है कि आप आकर देश की सेवा करें, समाज की सेवा करें। नेक्स्ट है to promote harmony and the spirit of common brotherhood among all the people of India, transcending religions, linguistic and regional or sectional diversities, to renounce practices derogatory to the dignity of women.
यहाँ पे बोला जा रहा है कि अलग-अलग लोगों के बीच में, अलग भाषा बोलने वाले लोगों के बीच में भाईचारे की भावना बढ़ानी चाहिए और साथ ही ऐसी परंपराओं को नकार देना है जो डिग्निटी ऑफ वुमेन के खिलाफ है। नेक्स्ट है to value and preserve the rich heritage of our composite culture, यानी कि भारत की जो महान मिश्रित संस्कृति है, जो कंपोजिट कल्चर है यहाँ का, जो इतने सारे धर्म भाषाएँ एक साथ यहाँ पर रह रहे हैं, इतने सारे लोग जो अलग-अलग तरीके के, उसको आपको प्रिजर्व करना है, उसे बचा कर रखना है और उसका आपको सम्मान भी करना है। नेक्स्ट है to protect and improve the natural environment including forest, lake, rivers and wild life and to have compassion for living creatures. तो यहाँ पर पर्यावरण की रक्षा कीजिए, उसे बचा कर रखिए। तो जो, अम, तालाब है, जंगल है, नदियाँ हैं, वाइल्ड लाइफ है, उन सभी का ध्यान रखिए और सभी जीव जंतु के प्रति कंपैशन रखिए। नेक्स्ट है to develop the scientific temper, humanism and the spirit of inquiry and reform. आपको सोच साइंटिफिक रखनी है, आपकी जो सोच है वो साइंटिफिक होनी चाहिए, अंधविश्वासी नहीं होनी चाहिए। आपको ह्यूमैनिज्म पर विश्वास होना चाहिए, मतलब इंसानियत पर और इंसानों पर भरोसा रखना है। फिर नेक्स्ट है to safeguard public property and to abjure violence. Public property को सेफगार्ड करे, उसकी रक्षा करे, बसेस ना जलाएँ, हॉस्पिटल्स में तोड़फोड़ ना करे, हिंसा का सहारा ना ले। To strive towards excellence in all spheres of individual and collective activity so that the nation constantly rises to higher levels of endeavor and achievement. अगर आप स्विमिंग कर रहे हैं तो इतनी अच्छी स्विमिंग करें कि ओलंपिक्स में गोल्ड ले जाए। अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो इतनी अच्छी पढ़ाई करें कि आईएएस बन जाए, देश विदेश में स्कॉलरशिप पा जाए, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में टॉप कर जाए। जो भी आप काम कर रहे हो उसे अपना बेस्ट दीजिए, उसमें बेस्ट परफॉर्म करिए ताकि आपके साथ साथ देश का नाम भी रोशन हो। फिर नेक्स्ट पॉइंट है who is a parent or guardian to provide opportunities for education to his child or as the case may be ward between the age of 6 and 14 years. आपके जो बच्चे हैं या आप किसी के लीगल गार्डियन हैं तो आपकी जिम्मेदारी है कि वो बच्चा स्कूल जाए। ये जो पॉइंट है ये 86th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से ऐड करी गई थी जब राइट टू एजुकेशन आया था। जो 11th fundamental duty थी जो हमने अभी पढ़ी थी वो किससे ऐड की गई थी? 86th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से 2002 में।
Fundamental duties जो है वो डायरेक्टली एनफोर्सिएबल नहीं है, इसके लिए एक्ट बनाना पड़ेगा, उसके बाद ही ये एनफोर्स होती है। और अगर इनको वायलेट भी किया जाता है तो इसके लिए आप कोर्ट नहीं जा सकते। Thank you. होप आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें इस चैनल को। और अगर आपके जो भी क्वेश्चंस हैं आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। Thank you.